Hello everyone, welcome to my channel Electronics Bing. इस वीडियो में मैं एक पोर्टेबल चार्जर लाइट बनाऊंगा जिसके मदद से आप अपने लैपटॉप, मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं और जिसके साथ आप एक नाइन वाट का एलईडी बल्ब यूज़ करके सेवन टू एट our का लाइट बैकअप ले सकते हैं। और ये जो है आपका पोर्टेबल होता है, आप कहीं पे भी ले जा सकते हैं। और इसके अंदर जो मैंने यूज़ किया है एक ट्वेल्व वोल्ट सेवन एम्पियर का बैटरी यूज़ किया है, जो कि आपको काफ़ी एट our तक आपको पावर बैकअप दे देगा नाइन वाट एलईडी पर। उसके बाद मैंने यहाँ पे यूज़ किया है स्टेप अप करने के लिए twelve volt to C F L driver. ये सी एफ एल ड्राइवर आपको मार्केट में मिल जाएगा इजीली। उसके बाद एक ए सी कॉर्ड, एक एलईडी बल्ब होल्डर, चार डायोड और बैटरी कनेक्टर। सबसे पहले एक ट्रांसफार्मर लेंगे बारह वोल्ट दो एम्पियर का, जो कि बैटरी को चार्ज करने के लिए लगेगा। और एक कैबिनेट लेंगे। ये मेरे पास एक पुराना कैबिनेट था, उसके ऊपर मैंने अपने चैनल का लोगो प्रिंट किया है। ये जो कैबिनेट है इसके अंदर बैटरी, ट्रांसफार्मर, सर्किट सब फिट हो जाएंगे। इस कैबिनेट के अंदर मैंने एक स्लॉट बना लिया है बैटरी को प्लेस करने के लिए। तो सबसे पहले बैटरी को प्लेस कर लेते हैं। इन सभी कंपोनेंट जो जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, बैटरी, ट्रांसफार्मर, इन सभी का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप चाहे तो वहाँ से परचेस कर सकते हैं। तो सबसे पहले ट्रांसफार्मर को फिट कर लेते हैं कैबिनेट के साथ, क्योंकि चार्ज होने के टाइम थोड़ा सा हीट करेगा ट्रांसफार्मर, तो अच्छे से फिट कर लेना टाइट से। दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिए ऐसे नए नए क्रिएटिव वीडियो देखने के लिए। दोनों तरफ से दो नट लगा लेंगे। उसके बाद ये जो सी एफ एल का ड्राइवर सर्किट है इसको मैं यहाँ पे कैबिनेट पे फिट कर दे रहा हूँ। ये सी एफ एल का जो सर्किट है ये बारह वोल्ट से दो सौ तीस वोल्ट डी सी बनाता है। इसके आउटपुट में चार डायोड लगे हुए हैं। उसके साथ अगर मैं एक फिल्टर कैपेसिटर लगा देता हूँ तो बहुत ही अच्छा आउटपुट मिल जाएगा। तो दोस्तों इसका सर्किट जो था बहुत ही सिंपल था, तो मैंने कनेक्शन कर लिया है। आपको डायग्राम की मदद से समझा दूंगा और यहाँ पे मैं थोड़ा सा बेसिकली समझा देता हूँ।
तो आप यहाँ पे देखिए, ये जो पहला जो ए सी का वायर है इससे पावर इन हो रहा है चार्जिंग के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे पहले तो ये आ रहा है हमारा जो ट्रांसफार्मर है, इस ट्रांसफार्मर इनपुट पे आ रहा है। अब ट्रांसफार्मर का जो आउटपुट है बारह वोल्ट ए सी, ये जा रहा है यहाँ पे चारों डायोड से ब्रिज बना हुआ है, यहाँ पे जा रहा है और एक कैपेसिटर से फिल्टर हो रहा है। उसके बाद ये वायर बैटरी पर जा रहा है डी सी होने के बाद बैटरी को चार्ज करने के लिए। उसी के साथ एक इंडिकेटर एल ई डी का सप्लाई भी जा रहा है वहाँ से। और ये सर्किट को आपको बारह वोल्ट मिल गया। इसके बाद यहाँ पे जो बारह वोल्ट मिलने के बाद ये आउटपुट में डी सी बनाता है चार डायोड से। तो ये जो डी सी है, ये डी सी को मैंने फिल्टर करने के लिए एक देखिए कैपेसिटर का यूज़ किया है, जो टी वी का कैपेसिटर होता है चार सौ वोल्ट। तो यहाँ पे जो आउटपुट मिल रहा है डी सी मिल रहा है दो सौ तीस वोल्ट डी सी। और यहाँ पे एक स्विच है जो कि सर्किट के साथ स्विच लगाना पड़ेगा क्योंकि ऑन ऑफ करने के लिए सर्किट को, ये सीरीज़ में होता है प्लस के बैटरी के। और ये जो आउटपुट कर रहा है ये डी सी, ये डी सी कैपेसिटर पर फिल्टर होने के बाद ये प्योर दो सौ तीस वोल्ट डी सी बन जाता है। कैपेसिटर लगाना ज़रूरी है। चलिए इस डायग्राम में मैं आपको समझा देता हूँ। ये देखिए, पहले ट्रांसफार्मर पे सप्लाई आया, उसको डी सी करने के बाद कैपेसिटर को फिल्टर करने के बाद बैटरी पे दिया गया है चार्ज करने के लिए। उसके बाद बैटरी से वायर लेके स्विच सीरीज करके सर्किट में देके उसके बाद वहाँ पे आउटपुट में डी सी बना के कैपेसिटर से फिल्टर करके लोड कनेक्ट किया है। यहाँ पे आप S M P S type का लोड कनेक्ट कर कनेक्ट कर सकते हैं, L E D bulb, laptop charger, mobile charger. आप यहाँ पे थर्टी फाइव वाट तक लोड दे सकते हैं, मतलब इमरजेंसी के लिए। अगर आप बैटरी को इंक्रीज़ करते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा लोड भी दे सकते हैं। ये बारह वोल्ट सेवन एम्पियर का बैटरी यूज़ किया है। ये देख सकते हैं इसका लाइट बहुत ही अच्छा प्रोड्यूस कर रहा है। ये नाइन वाट का एल ई डी मैंने टेस्ट किया है, आराम से आपको एट our तक बैकअप दे देता है, एट our से सेवन आवर तक बैकअप दे देता है। और इससे आप लैपटॉप मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। मैंने चार्ज करके देखा है, बहुत ही अच्छे से काम करता है। और चलिए इसके कैबिनेट को मैं फिट कर लेता हूँ, नट बोल्ट टाइट कर लेता हूँ। और ये देखिए मैंने ए सी पे लगा दिया है, तो ये चार्जिंग का इंडिकेटर जल रहा है, इसका मतलब चार्ज हो रहा है। तो इसको आप दोस्तों पिकनिक के लिए या कहीं पे भी ले जा सकते हैं, पोर्टेबल है, इससे आप चार्ज कर सकते हैं लैपटॉप, मोबाइल और कहीं पे भी ले जा सकते हैं। अगर आपके घर में इमरजेंसी बैकअप, पावर बैकअप के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक दीजिए कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैं आगे आने वाले वीडियो पे बहुत ही काम का प्रोजेक्ट बनाऊंगा आपके लिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, चलिए गुड बाय।